पिछले दो-तीन महीने से गाड़ियों की बिकरी में काफी ज़्यादा उतार चड़ाओ देखने को मिल रहे हैं माई के महीने में लॉकडाउन था पूरे भारत में जिस वजया से गाड़ियां काफी कम बिक पाई थी लेकिन जून में गाड़ियां तो काफी बिकी हैं लेकिन फिर भी काफी ज़्यादा उतार चड़ाओ देखे जा सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको पूरे भारत के अंदर जून के महीने में सबसे ज़्यादा बिकने वाली 20 SUVs के बारे में बताने वाला हूँ तो चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले बात कर लेते हैं ज़्यादा बिकने वाले वेरियंट के बारे में तो वो है टाइटेनियम प्लस 4x4 आटोमेटिक इसके बाद 19th position पर आई है महिंदरा की थार जिसकी 1065 एक हजार 65 यूनिट्स पर की हैं पूरे भारत में थार एक काफी बहitरी गाड़ी है नो डाउट लेकिन अगर यूजर रिव्यूस की बात की जाए तो इस गाड़ी में कुछ तरह की आम समस्याइं आ रही हैं अगर आप जानना चाहते हैं थार में आने वाली आम समस्याए क्या-क्या है तो स्क्रीन की उपर आरी लिंक पकलिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं इस गाड़ी के सबसे ज़्यादा बिकने वाले वेरियंट के बारे में बात करूँ तो वो है LX 4-seater हाट टॉप वेरियंट 18 पोजिशन पर आई है मारूती की S-Cross जिसकी 1,441, 1441 युनिट्स पकी है पूरे भारत में इस गाड़ी का डेल्टा वेरियंट सबसे ज़्यादा खरीदा जाता है 17 पोजिशन पर आई है Tata Safari जिसकी 1,730, 1730 युनिट्स पकी है जून के महिने में पूरे भारत के अंदर Safari अपनी सेग्मेंट में काफी भैतरीन पैकेज प्रोवाइड करती है अगर आप इस गाड़ी का कंपरेजन देखना चाहते हैं हैक्टर प्लस के साथ तो स्क्रीन के उपर आई लिंक पर क्लिक करके उस वीडियो को जरूर देखिएगा इस गाड़ी का X-Jet प्लस 6-seater variant सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है 16 पोजिशन पर आई है रेनो की काईगर जिसकी 2035 दो हजार 35 उनिट्स में हैं पूरे भारत में इस गाड़ी की सेल्स हर महिने मैगनाइट से ज़्यादा हो रही थी लेकिन इस महिने ये मैगनाइट स 40 उनिट्स में हैं पूरे भारत में जून के महिने में इस गाड़ी का X-Jet प्लस वेरियंट सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है 14 पोजिशन पर आई है Toyota की Urban Cruiser जोकी असल में Re-Based Vitara Blisa है इस गाड़ी की जून के महिने में 2584 2584 वेरियंट्स में पूरे भारत में इस 12 उनिट्स में पूरे भारत में यह जो सेल्स फिगर में आपको बता रहा हूँ इसमें Hector और Hector Plus दौनों का combined सेल्स फिगर है अगर बात की जाए सबसे ज़्यादा पिकने वाले वेरियंट की तो इसका sharp वेरियंट सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है 12 पोजिशन पर जाते हैं सबसे अच्छा वेरियंट कौन सा है या फिर इस गाड़ी का कंपरेजन देखना चाहते हैं टाटा सफारी के साथ तो स्क्रीन की उपर आरी लिंक पर क्लिक करके उस वीडियो को जरूर देखिएगा अलकजार का प्रेस्टीज वेरियंट सबसे ज्यादा पसंद किया 511, 3511 यूनिट्स पे की हैं पूरे बारत में अभी हाली में एक ख़बर मिलीती कि जल्दी ही इसी साल के आकर तक इको स्पोर्ट का एक फेसलिफ्ट लॉंच होने वाला है नेक्स जनरेशन की अभी तक कोई भी खबर नहीं है बात करें सबसे ज़्यादा पेकने वाली वेरियंट के बारे में तो वो है इसका टाइटेनियम वेरियंट नाइन्थ पोजिशन पर आई है महिंदरा की स्कॉर्पियो जिसकी 4,160 चार हजार एक सो साथ यूनिट्स पेकी है पोरे भारत में जून के महीने में जल्दी ही अगले साल की शुरूआत में इसकी नेक्स्ट जनरेशन लॉंच होने वाली है उसके बावजूद भी ये नाइन्थ बेस्ट सेलिंग एस्यूवी बनी हुई है ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है स्कॉर्पियो उन कुछ गाड़ियों में से एक है जिसको लेने के पहले कश्टोवर पूस्ताच नहीं करता आग बंद करके बस खरीर लेता है इस गाड़ी का S11 वेरियंट सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है एर्थ पोजिशन पर आई है महिंदरा की XUV300 इसकी 4615 चार अजार 615 यूनिट्स पर की है पूरे बारत में पिछले कुछ महीनों से इस गाड़ी की सेल्स कम होते चले जा रही थी क्योंकि सेगमेंट में कॉम्टिशन थोड़ा तकड़ा हो गया था लेकिन इस महीने इसकी सेल्स काफी अच्छी हुई है Global NCAP में सबसे जादा पॉइंट्स स्कोर करने वाली गाड़ी अभी तक XUV300 ही है इस गाड़ी का W6 variant आटोमेटिक ट्रांस्मिशन के साथ सबसे जादा पसंद किया जा रहा है इसके बाद सेवन्थ पोजिशन पर आई है Hyundai की Venue जिसकी 4865 चार हजार आट सो पैस्ट यूनिट से पिकपाई है पूरे बारत में जून के महीने में आम तोर पर इस गाड़ी का sales figure 8000 से 10,000 उनिट होता है लेकिन इस बार पतानी कैसे लगबख 5000 के आसपासी समट कर रह गया है बात करें सबसे ज़्यादा पिकने वाली variant के बारे में तो वो है SX Optional 6th position पर आई है Mahindra की Ballero जिसकी 5744 पिकी है जून के महीने में पूरे बारत के अंदर काफी जल्दी Ballero का एक premium नया variant लॉंच होने वाला है जो कि असल में TUV300 का एक facelifted version है जिसका नाम होगा Ballero Neo इस variant के लॉंच होने के बाद भी जो अभी तक standard Ballero बिक रही है वो बिकते रहेगी और एक नया variant एड़ कर दिया जाएगा बात करें हाल फलाल इसके सबसे ज़्यादा पिकने माले variant के बारे में तो वो है B6 Optional फिफ्थ पोजिशन पर आई है Kia Motors की Sonnet जिसकी 5963 पांच हजार नौसो त्रेसे उनिट्स पे की है पूरे भारत में इस गाड़ी का GTX Plus variant सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है फोर्थ पोजिशन पर आई है Tata Motors की Naxon ये वो SUV है जो आम तोर पर 6 या 7 पोजिशन पर हुआ करती थी लेकिन धीरे धीरे Tata की हर किसी गाड़ी की बिक्री भढ़ती चले जा रही है और अब Naxon फोर्थ बेस्ट सेलिंग SUV बन चुकी है जून के महीने में पूरे भारत के अंदर इस गाड़ी की 8033 युनिट्स बिक्षी है इस गाड़ी का X-Jet Plus variant सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है थोर्थ पोजिशन पर आई है Kia Motors की Seltos जिसकी 8549 आठ हजार 5549 युनिट्स बिक्षी है पूरे भारत में गलोबल NCAP crash test में इस गाड़ी ने 3 out of 5 stars की average test rating score की है पेट्रोल इंजन में HT के जबकि डीजल इंजन में HT X-Plus variant इसका सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है इसके बाद second position पर आई है Hyundai की Creta जिसकी 9941 नौहजार 941 युनिट्स पे की है पूरे भारत में इस गाड़ी का सबसे ज़्यादा पसंद किया जाने वाला variant है SX Optional पिछले काफी महीनों से लगातार Creta इंडिया की सबसे ज़्यादा बिकने वाली SUV बनी हुई है लेकिन इस दुबार जून के महीने में ये second position पर आ गई है और अब बात कर लेते हैं सबसे ज़्यादा बिकने वाली SUV के बारे में तो वो है मारूती की विटारा ब्रीजा जिसकी 12,833 बारा अजार 833 युनिट्स पे की हैं पूरे भारत में इस गाड़ी का ZXI Plus Automatic variant सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है अभी हाली में मिली खबरों की माने है तो अगले साल की शरूवा तक मारूती वापिस से अपना 1.5 लीटर डीजल इंचन इंटोड्यूस करने वाला है जो आपको ब्रिजा में भी देखने को मिलेगा तो चलिए ये तो हो गई जून के महीने में सबसे ज़्यादा पिकने वाली 20 SUVs अगर आप अपने टूबलर या फूर्वलर के लिए कोई सस्ती और अच्छी ऐसेसरी खरीदना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सारी जानगरी दिवी है अब जाकर जरू देखिएगा इस वीडियो में तो बस इतना ही है अगर आपको ये पसंद आया हो तो इसे लाइक करतीजेगा इस चनल को सब्सक्राइब कर लिजे और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलना आपका दिन शुब रहे दन्दबाद